जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। पलकें भी भीगेंगी, नैन भी भीग जाएँगे। तन जो भीगेंगे तो मन भी भीग जाएँगे। मिलन बरसों का है, जी भर के रोने दो। सनम भी भीगेंगे, सजन भी भीग जाएँगे। एक बेटी को उसके माँ बाप से अलग करना क्रूरता है, जबकि एक माँ बाप से एक बेटी को अलग करना एक परंपरा। वाह, क्या रीति रिवाज हैं दुनिया के। अपमान करना किसी का स्वभाव हो सकता है, लेकिन सम्मान करना हमारे संस्कार होते हैं। आपको भी दूसरों का सम्मान करना है, खासकर अपने माँ बाप का, जिन्होंने आपको जन्म दिया, आपको पाल पोस कर बड़ा किया। रखती है मायके का मान, करती है ससुराल का सम्मान, भूलती नहीं पति का अरमान, रखती है हमेशा अपने बच्चों का ध्यान, फिर भी रहती है अपनी पहचान से अनजान। कुछ लोग मुझे बुरा समझते हैं, लेकिन मुझे बुरा नहीं लगता, क्योंकि वो मुझे उतना ही समझते हैं जितनी उनमें समझ है। जी हाँ दोस्तों, बात कर रहे हैं 9 मार्च 2020 वृश्चिक राशि के राशिफल की। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आज आपके लिए शुभ अंक रहने वाला है छः और शुभ रंग रहने वाला है मरून। आइए अब जानते हैं डेली राशिफल के बारे में। दोस्तों, आज 9 मार्च है, सोमवार का दिन है, यानी आज सूर्य और चंद्रमा की स्थिति से धृति नामक शुभ योग के साथ सूर्य उदय होगा। इसके साथ ही पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र होने से ध्वज नाम का एक और शुभ योग रहेगा। वहीं अन्य ग्रहों की स्थिति भी बेहद शुभ रहने वाली है। इस तरह आज के सितारों के प्रभाव से कुछ लोगों के सोचे हुए काम पूरे हो सकते हैं। जॉब और बिजनेस में बड़े लोगों से आपको मदद मिलेगी, कामकाज की तारीफ भी हो सकती है। तो आइए जानते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है। बात करें पारिवारिक जीवन की, तो आज घर परिवार में स्थिति सामान्य रहने से बाहर के कामकाज के क्षेत्र में भी घर परिवार का पूरा सहयोग आपको मिलेगा। कुछ प्रभावशाली लोगों से आपको मदद और सलाह मिल सकती है। छुट्टी पर जाएं या व्यवसाय यात्रा की योजना बनाएं। ये काम करने और साथ में मौज मस्ती करने का एक शानदार अवसर होगा। आज खर्चे होंगे, लेकिन अपनी बुद्धिमत्ता के अनुसार खर्चे करें और उन वस्तुओं पर पैसों को खर्च करने से बचें जिनकी आपको ज़रूरत नहीं है। क्रोध पर संयम रखना विवाद से आपको बचा सकता है। परिवार में विवाद होने की स्थिति बन सकती है। क्रोध की अधिकता रहेगी, जिससे परिवार में विवाद हो सकता है, इसलिए अपने क्रोध पर नियंत्रण रखें। बात करें लव लाइफ की, तो आज प्रेम संबंधों में अनुकूलता दिखेगी, इसलिए एक दूसरे को समझने का प्रयास करें।
जिससे हर तरह की समस्याओं का समाधान हो सके। प्रेमी प्रेमिकाओं के जीवन में सहयोग की भावना देखने को मिलेगी। बात करें व्यवसाय की तो परिश्रम का अच्छा परिणाम आपको आज मिल सकता है। काम में तत्परता और कुशलता आपकी प्रगति में, आपकी तरक्की में सहायक सिद्ध होंगी। अचानक धन लाभ के योग बन रहे हैं। नए कार्यों की शुरुआत करना आपके लिए लाभदायक सिद्ध होगा। बात करें स्वास्थ्य की तो आपकी मेडिकल जांच रिपोर्ट में किसी भी प्रकार की शिकायत सामने नहीं आने वाली है। अगर आपका पहले से कोई इलाज चल रहा है तो वो नॉर्मल रिपोर्ट्स के साथ आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कर दें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।